चलिए समझते हैं लिटिल, अ लिटिल और द लिटिल का कॉन्सेप्ट। अब जब बात करेंगे ना लिटिल की, पहली बात तो तीनों का मतलब है थोड़ा सा, ठीक है, तीनों ही अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ हम यूज़ करते हैं। लिटिल जब आएगा ना तो उसमें जैसे हम बोलते हैं कि नेगेटिव उसमें पर्सपेक्टिव में देखते हैं, ना के बराबर, जिससे गुजारा नहीं हो पाएगा। अ लिटिल थोड़ा सा पॉजिटिव उसका रेशो हो जाती है कि ठीक है काम चला लेंगे। द लिटिल मतलब कोई चीज़ जिस मतलब हमारे पास है ऑलरेडी, हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। एग्जाम्पल्स देखते हैं। सपोज़ आपकी मम्मा को पापा ने बोला चाय बना दो, तो मम्मा ने देखा फ्रिज में दूध थोड़ा सा था, चाय नहीं बन पाएगी, तो मम्मा बोलेगी there is little milk in the fridge, go and get me milk first. Fridge में थोड़ा सा दूध है भाई, चाय के लायक तो नहीं है वो बिल्कुल भी, तो जाओ और दूध लेकर आओ, ठीक है। अब दूसरा आंसर क्या रहेगा, there is a little milk in the fridge, okay I will make और I can make a cup of tea for you. कि थोड़ा सा दूध है पर ठीक है, उससे तुम्हारे लिए चाय बन जाएगी, इतना है, ठीक है, अ लिटिल। अब नेक्स्ट आएगा we must save the little milk that we have in the fridge so that we can make tea for all. हमें जो थोड़ा सा दूध हमारे पास फ्रिज में पड़ा है ना, उसको बचा के रखना है जिससे सबके लिए चाय बन जाए। तो लिटिल मतलब काम नहीं चला पाएँगे, अ लिटिल मतलब ठीक है काम चल जाएगा, और द लिटिल एक स्पेसिफिक चीज़ है, उसी के बारे में बात हो रही है। Few, a few, the few, same वही वाला कॉन्सेप्ट है लिटिल वाला, ठीक है। फ्यू जिसमें नेगेटिव वाला रहेगा, थोड़ा ही है, ठीक है, काउंटेबल नाउन्स के साथ आते हैं, थोड़ा ही है लेकिन ना के बराबर गुंजाइश है। अ फ्यू पॉजिटिव वे, वे में जितना भी है काम चला लेंगे, और द फ्यू स्पेसिफिक बात करेंगे। Few, few people in this village can read and write, मतलब ना के बराबर लोग हैं इस गाँव में जो पढ़ सकते हैं या लिख सकते हैं, ठीक है, ना के बराबर है। अब अगर जैसे बोलेंगे a few people in this village can read and write, कि ठीक है कुछ लोग हैं जो पढ़ और लिख सकते हैं इस गाँव में, तो शायद हमारा जो कैंपेन है वो सक्सेसफुल हो जाए, right. The few children we spoke to were very happy with the changes in the time table, कि थोड़े से जो बच्चे थे जिनसे हमारी बात हुई, हम किन बच्चों की बात कर रहे हैं, हम एक जनरल वे में नहीं बोल रहे हैं फ्यू चिल्ड्रन अ फ्यू, हम द फ्यू बोल रहे हैं, उन बच्चों की बात कर रहे हैं जिनसे हमारी बात हुई थी और वो टाइम टेबल में चेंजेस से बहुत खुश थे। थे वो थोड़े से ही, लेकिन हम उनसे बात कर चुके हैं, इसलिए हम उनको द फ्यू बोल रहे हैं, राइट। तो यही डिफरेंस है बस फ्यू, अ फ्यू में और द फ्यू में।